ममता सरकार के ही कुछ मंत्री हैं जो प्रदर्शनकारी डॉक्टरों और ममता सरकार के बीच बनती हुई बात को बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। ममता के ऐसे ही मंत्रियों में से एक हैं पशु संसाधन विकास मंत्री स्वपन देवनाथ, जिन्होंने एक विवादित बयान देकर अपनी ही सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। एक तरफ ममता सरकार पर मुस्लिम विलुप्तीकरण के आरोप लग रहे हैं तो दूसरी तरफ आरजी के अस्पताल में रेप मर्डर पर ममता बुरी तरह घिरी हुई है, जिससे निकलने के लिए वो प्रदर्शनकारी डॉक्टरों को मान मनोबल करके विरोध प्रदर्शन खत्म करवाने में जीजान से जुटी हुई हैं। पश्चिम बंगाल के मंत्री स्वप्न देवनाथ ने RG kar medical college मामले पर एक बयान दिया जिस पर विवाद खड़ा हो गया है। उन्होंने कहा है कि 8 सितंबर की आधी रात रिक्लेम द नाइट अभियान के दौरान दो लड़कों के साथ एक लड़की शराब पी रही थी। उन्होंने आगे कहा कि मां-बाप को यह ध्यान रखना चाहिए था कि आंदोलन में शामिल उनकी बेटी क्या कर रही है। लड़कियों के मां-बाप को अपनी बेटियों पर नजर रखनी चाहिए थी। आपको बता दें, पश्चिम बंगाल के मंत्री स्वप्न देवनाथ ने पूर्व बर्धमान जिले में जनता को संबोधित किया था, जिसमें उन्होंने दावा किया कि हाल ही में कोलकाता में हुए रिक्लेम द नाइट आंदोलन के दौरान एक महिला और दो पुरुषों को एक होटल में बियर पीते हुए देखा गया था। उन्होंने कहा, क्या होता अगर महिला के साथ कुछ अनहोनी हो जाती? उस समय हमारे लोग निगरानी कर रहे थे, लेकिन अगर वे आसपास नहीं होते? माता-पिता को ध्यान रखना चाहिए, आपकी बेटी एक विरोध प्रदर्शन में शामिल होने गई थी। यह ठीक है, लेकिन बाद में उसे शराब पीते देखा गया। हमने माता-पिता को उसे घर ले जाने के लिए सूचित किया, हमने पुलिस से भी उसे सुरक्षित रखने के लिए कहा। देवनाथ ने दावा किया कि उन्होंने अपने इलाके के होटल मालिकों से अनुरोध किया है कि वे आधी रात के बाद महिलाओं को शराब न बेचें। स्वप्न देवनाथ के इस बयान से TMC ने किनारा कर लिया है। TMC ने कहा कि हमारी पार्टी किसी भी व्यक्ति के व्यवहार को निर्देशित नहीं कर सकती। हम नैतिक पुलिसिंग में शामिल नहीं हैं। 8 सितंबर की आधी रात को हजारों महिलाओं ने रिक्लेम द नाइट अभियान के तीसरे संस्करण में हिस्सा लिया। वे पिछले महीने कोलकाता के आरजीकर अस्पताल में कथित रूप से बलात्कार और हत्या की शिकार हुई एक डॉक्टर के लिए न्याय की मांग कर रही थी। यह प्रदर्शन दुखद घटना के एक महीने पूरे होने के उपलक्ष्य में किया गया था।